मेरे परिवार जनों आपने हाँ ब्रजक्षेत्र की बड़ी मशूर कहावत है हमारी यहाँ वो बोला जाता है जा पत्तल मैं खानो वहां मैं छेद करनो कॉंग्रेस ने यहाँ आपके साथ ऐसा ही किया है यहाँ कॉंग्रेस सरकार की जिम्मेदारी थी कि वो हर नागरिक के जान माल की सुरक्षा करे लेकिन हुआ क्या बीते पांच वर्षों में बहनों बेटियों पर दलीतों पर बंचीतों पर सबसे ज़्यादा अपराद हुआ सबसे ज़्यादा जुल्म हुआ होली हो राम नौमी हो हनुमान जेन्ती हो कोई भी जोहार आप लोग शान्ती से नहीं मना पाए दंगे पत्थरबाजी करफ्यों राजस्थान में यही सब चलता रहा कॉंग्रेस जहां जहां आती है वहां वहां आतंकवादी अपरादी और दंगाई बेल लगाम हो जाते हैं कॉंग्रेस के लिए तुष्टी करण ही सब कुछ है कॉंग्रेस तुष्टी करण के लिए किसी भी हद तक जा सकती है चाहे इसमें आपका जीवन तक दाओं पर क्यों न लगाना पड़े जात्यों कॉंग्रेस ने राजस्थान के महलाओं के विश्वास को भी चकना चूर कर दिया जो मुक्रमंत्री खुद कहे कि महलाएं रैप के फर्जी मामले दर्ज करवाती है क्या वो महलाओं की सुरक्षा कर सकते हैं क्या कोई महा बेन बेटी ऐसी बात खुद कह सकती है कि मेरे और यह क्या हो गया है कॉंग्रेस के लोगों को क्या ऐसे मुक्षमंत्री को ऐसे जादूगर को एक मिनिट भी कुर्शी पर रहने का हक है क्या एक मिनिट भी रहने का हक है क्या अब उनको बिदाय करोगे और नहीं करोगे आप लोग पक्का करोगे 25 तारीक आपके हाथ में है भाईयों और बहनों महिलाओं को लेकर कॉंग्रेस की सोच कितनी गिरी हुई है यह कॉंग्रेस के एक मंत्री के बयान से पता चलता है महिला अत्याचार पर उस मंत्री ने कहा कि इसलिए हो रहा है क्योंकि राजस्थान मर्दों का प्रदेश है डूब मरो डूब मरो कॉंग्रेस के लोगों डूब मरो क्या भाशा बोलते हो आप क्या राजस्थान के मर्द जो इस बिट्टी के लिए मौत को आलिंगन करने वाले शाओरियस से भरपूर यहां के मर्द होते हैं यहां के मर्द बेहन बेटी की इज़त की जिन्दगी के लिए खुद की जिन्दगी दाओ पर लगा देते हैं कि बेटियों की जट लिए मरने मिटने में कोई जो मर्द है वो पीछे नहीं रहता लेकिन उस राजस्थान में कांग्रेस के जादूगर के प्रियम मंत्री कि यह कहें कि तुम मर्दों का प्रदेश है और इतले बेहनों को जुल्म होता रहता है कांग्रेस को शर्मा आनी चेक नहीं आनी चाहिए इस राजस्तान के मर्दों की माफी माँगनी चाहिए यहां की माता और बेहनों कि माँ भी मागनी जाएंग नहीं मागनी चाहिए राजस्तान की कोई भी माँ बहन बेटी इस बयान को स्विकार कर सकती है यह बयान राजस्तान की हर माता बहन के सीधे में भाले की तरह चूब रहा है और कॉंग्रेस ने इस मंत्री को सजाद बेने के बजाएं इनाम दे दिया है पिकट दिल्ली वाले भी से सहमत हो गए और इसलिए दिल्ली में पैटे लोग बेबी इस बात से सहमत हो गए इस पाप से सहमत हो गए और इसलिए उनको टिकट दे दिया सवाल ये उड़ता है कि जादूगर के एक प्रियम मंत्री के पास वो कौन सी दूसरी लाल डाइडी है कि दिल्ली को भी जुकना पड़ा और ऐसे व्यक्ति को टिकर देना पड़ा लेकिन फिर भी इस मंत्री के पास को ऐसी जानकरी है कि दिल्ली में बैठे हुए लोगों की भी कोई जानकरी है सब उससे कांपते हैं टिकट दे दिया है मैं आपको बादा करता हूं यहां भाजपा की सरकार बनने के बाद उस राज को भी खोलने की कोशिश की जाएगी मेरे साथियों राजस्तान से कॉंग्रेस को सदा सरवदा के लिए हटाने की जरू होता है और हटाने का मतलब सिर्व आपकी विदान सभा में उसका पराजे हो जाए इतना नहीं है जैसे दिवाली के तिवहारों में बैस्वत हमारी माताई बेहने गर में सफाई रोजा ना करती है लेकिन दिवाली के समय कोने कोने से छोटी छोटी जगा से भी इतनी सफाई करती इतनी सफाई करती है घर को चमका देती है जैसे दिवाली के तिवहार में माताई बैने हर कोने की सफाई करती है ना ये चुनाव भी वो दिवाली हैं, हमने ऐसी सफाई करनी हैं, किसी कौने वे भी कॉंग्रेस बचनी नहीं चाहिए, करोगे, पक्का करोगे, तब तो देव दिवाली ऐसी मनेगी, ऐसी मनेगी, साथियों, कॉंग्रेस के सांसन में दलीतों के खिलाब भी अत्याचार के नए रिकार्ड बन रहे हैं, कॉंग्रेस स्वभाव से ही दलीत विरोधी हैं, मैं एक सबसे ताजा उदाहरन आपको देता हूँ, अभी हाल में ही देश को पहला, देश को पहला दलीत मुख्य सुचना आयुक्त मिला, चीफ इनफरमेशन कमिश्णर, उनका नाम है हीरालाल सामरियाजी, ये दलीत मा का बेटा हीरालाल, ये आपके इसी डीक गाउं के रहने वाले हैं, ये डीक थोड़े समय पहले तक भरूची ये हमारे बरतपुर जिले का हिच्चा हुआ करता था, लेकिन दुर्भागे ये है कि कॉंग्रेस को एक प्रतिभाशाली दलीत अधिकारी की नियूक्ती भी पसंद नहीं आई, इसके लिए जो मिटिंग रठी गई थी, उसका भी कॉंग्रेस ने बाइकोट किया। कॉंग्रेस एक दलीत अपसर को उचे पत पर पहुंचते हुए देख ही नहीं सकती है। यह वही कॉंग्रेस है, जिसने रामनाथ कोवित जी का विरोध किया था। यह वही कॉंग्रेस है, जिसने बाबा साब आम बेड़ करको हमेशा अप्मानित किया। कॉंग्रेस ने दो दो बार बाबा साब को चनाओं में हराया। उन्हें राजनिती से दूर करने की कोशिश की जबकि ये भाजपा है जो बाबा साहब से जुड़े पुन्य स्थलों को पंच तीर्थ के तौर पर विश्चित कर रही है बाबा साहब के बाद दसकों दूसरा दलीत कानून मंत्री भी भाजपान ने ही बनाया है हमारे राजस्तान के ही अर्जुन राम मेगवाल जी अद्देश के बड़े बड़े कानूनों को बनाने में बड़ी भूमी का निभार है मेरे परिवार देनों आपका सपना आपका सपना आपका सपना आपका सपना ही मोदी का संखल्प है और मोदी के लिए तो आप ही उसका परिवार है जो कुछ है सब आप ही है मेरे लिए मेरा संकल्प है हर गलीब दलीद पिछडे हर परिवार तक जीवन की मुल्स विदाय पहुँचे कोई भी जवरतमन सरकार की योजना से मंचित न रहे इसके लिए देश में अब भारत सरकार आपके गांव आ रही है पंद्रा नमेंबर से देश में विट्सित भारत संकल्प यात्रा शुडू हुई है बरतपुर के गांव गांव से भी चुनाव के बाद यह यात्रा गुजरेगी पीम आवास हो गैस कनेक्शन हो जलसे के लिए पानी की वबस्ता हो मुक्त इलाज का प्रबंद हो बीमा हो पैंशन का प्रबंद हो ऐसी अनेक योजनाओं का लाब जिने अब तक पहुचा नहीं है उनके लिए सुविधाया पाने का ये नया अवसर सरकार आपके घर आंगणा करके देने के लिए योजना मोदी लेकर के आया है साथियों साथियों ये इतिहास गवा है हर पल गवा है हर इलाका गवा है मोदी जो भी गारंटी देता है वो हर लाभारती तक पहुचती है शत प्रतिशत लाभारती तक पहुचती है मोदी ने आपके राशनकार को भूख से मुक्ति का गारंटी कार भी बना लिया किसी भी गरिप पारिवार को रोटी की चिंता नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि आपका ये बेटा आपका ये भाई दिल्ली में आपका सेवक मन करके बैठा है मोदी ने ताय किया है ती मुप्त राशनकी योजना आप सबको याद होगा जब कोवीड की बिमारी ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में लिया था मोद मंद्रा रही थी अस्पतालों में मरीज से ज़्यादा मुझत देह नजर आते थे परिवार भी चिंता में दबे हुए थे अगर मा बिमार है तो बेटे को कहती थी बेटा मेरे कमरे में मत आना जो होगा तो होगा बेटा बिमार होता था तो मां को कहता था मां मैं सहन कर लूँगा तुम गमरे में मताना कहीं तुम्हें बिमारी नमग लग जाएं हर परिवार में मौत दरवाजे पर दस्तक दे रहा था वैसी हालत हो गई थी कौन बचेगा कौन चला जाएगा भाय का वातावरन था दुनिया थब पड़ी थी व्यापार रोजगार पर मुसिबत आई थी और तब यह मोदी जो गरीब की मात्य बेटे के रूप में जब आपके सेवां में बैठा है उसने सोचा कुछ भी हो जाए गरीब के घर का चूला बुजने नहीं दूगा मेरे देश का कोई बच्चा भूखा न सो जाए मेरी कोई मां बच्चों की भूख देखकर के आंसू पीकर रहना जाए इसलिए हमने निरने किया था अन्न के भंडार खोल दिये थे मुप्त राशन दिया था हर परिवार को मुप्त राशन देना शुरू किया आज भी असी करोर लोगों को मुप्त राशन मिल रहा है यह योजना यह डिसम्बर महने में पूरी हो रही है लेकिन मोदी ने संकल्प कर लिया है निश्चय कर लिया है कि मुप्त राशन वाली योजना अगले पांट साल तक चालू रहेगी अब किसी परिवार को भोजन की थाली की चिंता नहीं रहेगी इतना बड़ा पवित्र कारिय करने का निर नहीं किया है मुझे बताईए भाईया राजस्तान के लोग तो वीरता से भरे हुए लोग है जब ऐसा काम करते हैं तो पुन्य मिलता है कि नहीं मिलता है अब पांच साल के लिए गरीब के घर में चुलता जलता रहेगा बच्चे को रोटी मिलेगी क्या पुण्य मिलेगा कि नहीं मिलेगा यह किसको मिलेगा है यह कुन्य किसको मिलेगा है यह कुन्य आपको मिलेगा यह पुन्य के हगदार आप है क्योंकि आपने वोट दे करके मोदी से यह पवित्र काम करवाया है और इसलिए यह पुन्य के अधिकारी आप है लेकिन यह कॉंग्रेस पार्टी भी देखिए कमाल की पार्टी है गरीब को मुप्त राशन से कॉंग्रेस बहुत तिल मिलाई हुई है गुस्से में है और इसलिए कॉंग्रेस इलेक्शन कमिशन को जाकर के मेरे खिलाब इतनी बड़ी चिठ्ठी दे करके आ गई है अधालत में जाने के धंकियां दे रही है है अरे गरीब के रोटी खिलाने में जेल भी जाना पड़े तो क्या होता है जी चले जाए साथियों राजस्थान में बनने वाली भाजपा सरकार किसानों के कल्यार को सर्वच्च प्रात्विक्ता देती जहां जहां भाजपा सरकार हैं वहां के किसानों को पिएम किसान सम्मान निदी के बारा हजार रुपे मिल रहे हैं छे हजार केंद्र के और छे हजार राज्य के राजस्तान भाजपाने अपने संक्राइब